बॉलिवुड इंडस्ट्री में सल्मान खान एक बहुत बड़ा नाम है इसके पीछे सबसे बड़ा कारण ये है कि सल्मान इस इंडस्ट्री में एक पुराना नाम है यहाँ तक के कभी कभार देखने को ये भी मिलता है कि सल्मान के एक इशारे पर बॉलिवुड में कई फैसले बदल जाते हैं अगर आप सल्मान को क्लोजली फॉलो करते हैं तो आप ये बाद जानते ही होंगे कि सल्मान खान को गुस्सा बहुत जल्दी आता है जिसके चलते उनका कई सेलेब्रिटी से पंगा भी हो जाता है बाद में ये सलेब्रिटी सल्मान खान से माफी भी मांगते हुए नजर आते हैं उदारन के लिए विवे कॉबरोय और अरिजीत सिंग को ही देख लीजिए आज भी सल्मान खान का गुसा इन लोगों के लिए शान्त नहीं हुआ है लेकिन इस इंडर्श्री में एक ऐसा भी शक्त है जिसने सल्मान खान के साथ जान बूच कर पंगा लिया लेकिन आज भी ये सलेब्रिटी बॉलिवुड में पहले की तरह ही काम कर रहा है और सल्मान उनका आस तक कुछ नहीं बिगाड पाए आगे आपको बताएंगे कौन है ये सलेब्रिटी बने रहिए हमारे साथ नमस्कार अमंत्र पाठी के साथ आप देख रहे हैं हमारा चैनल नेक्श नैन नियूज तो वाक्या तो आपको याद ही होगा जब एक अवार्ड फंक्शन में सल्मान और अरिजीत की तीखी नोग जोग हुई थी सल्मान ने अरिजीत पर उनकी परसनेलिटी को लेकर यतंज खसा था कि सोते सोते क्यों आए हो भाई जिस पर अरिजीत सिंग ने कहा था कि आप लोगों ने सुला दिया उसके बात का नतीज़ा आप जानते ही हैं कि आज तक सल्मान की मूवी में अरिजीत ने कोई गाना नहीं गाया है हलांकि इससे अरिजीत के करियर पर कोई फर्क नहीं पड़ा है वो मौजूदा दौर में बॉलिवुट के टॉप सिंगर है आज भीन के गाने अगर सल्मान की मूवी इच को छोड़ दें तो हर एक मूवी में सुनने को मिलते हैं लेकिन अरिजीत को सल्मान से माफी मांगते हुए स्पॉट किया गया है अगर आपने उस अवार्ड शो को ध्यान से देखा हो तो उसी अवार्ड शो में सल्मान की एक और सलेब्रिटी से काफी तीखी गहमा गहमी हुई थी अरिजीत सिंग के बाद मिथुन को तुम ही हो गाने के लिए बेस्ट लिरिसिस्ट का अवार्ड देने के लिए स्टेज पर इन्वाइट किया गया था सल्मान भी उस वक्ट स्टेज पर ही मौजूद थे मितुन ने अवार्ड रेसीव करने के बाद सलमान पर तंच करते हुए कहा कि तुम ही होने लोगों को सुलाया नहीं बलकी जगाया है क्योंकि अरिजीस से होई बहस में सलमान खानने कहा था कि जब तुम ही हो जैसे गाने बजेंगे तो लोग सोही जाएंगे उसके बाद सल्मान मिथन से कहते हुए नजर आए कि आपके सिंगर सोते हुए आए थे और सल्मान मजा की अठंग में मिथन के पैड छूते हुए नजर आए थे मिथन जब आवार्ड लेकर जाने लगे तो उनकी पैंट पर उनके नाम का स्टिकर चिपका हुआ था उसे हटाने के लिए सलमान आगे बढ़ने लगे, पर मिथुन को कुछ अजीब लग रहा था, सलमान ये कहने लगे कि अच्छाई करने जाओ तो अब मिथुन अपने पीछे लगा नाम स्टिकर हटाते हैं तो सल्मान कहते हैं तुम्हारे सिंगर ने चिपका दिया ये तुम्हारे पीछे जिसके बाद मिथुन ने जवाब दिया कि आप लोग छे घंटे बिठा कर रखते हो इसलिए ऐसा होता है जिसके बाद मिथुन को हग कर देख से नीचे उतर आते हैं इस लड़ाई के बाद लोगों को यही लग रहा था कि इस बहस के बाद मिथुन का करियर मुश्किल में पड़ जाएगा लेकिन इस इंसिडेंट के बाद भी मिथुन ने थीक उसी तरह काम किया जैसे वो पहले कर रहे थे उन्होंने एक विलन हाफ गल्फरेंड हमारी अधूरी कहानी और कबीर सिंग जैसी फिल्मों के लिए कमाल का संगीत दिया इस इंसिडेंट को लेकर मिथुन ने कभी सल्मान से माफी भी नहीं मांगी कैसी लगी आपको इस रिपोर्ट कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट कर जरूर बताएं और ऐसी खबरों को पाने के लिए देखते रहे हमारा चैनल नेक्ट नैट निउस धन्यवार